अब देख रहे हैं अब हम शुरू करते हैं अपना फैल्ट किलास का लेक्चर फोर चैप्टर टू सोलुसंस है किसका रणवाश वीडियो बीच में बंद हो गई थी अब नहीं होंगे आपकी बीच-वीच में से जिसे पहले की तरह हुआ है जरी होगा यह लगा तरह आपको मिलती रहेंगी चलिए अब सुरू करते हैं अपना लेक्चर फॉर और जो हम आज लेक्चर फॉर में पढ़ेंगे वह हम पढ़ेंगे इसमें है solubility विलयता और एक हम पढ़ेंगे इसमें इंडरी का नियम खिर दो ही पढ़ेंगे लिक में जो है वो भी पढ़ेंगे उसकी अब और उसका जो एक दो सवाल है जो आजाते हैं जम में वे भी हम पढ़ेंगे तो पहले अब हम समझते हैं विलयता क्या होती ए ठीक है तो सब करते हैं तो क्या काम करेंगे हैं हमारे पास में कोई एक पात रहे हैं हमने क्या काम करा इसमें 100 ग्राम विलायक भर लिया है ठीक है यह क्या बढ़ दिया है संतरप्त करना है संतरप्त करना है याद रखिएगा ठीक है संतरप्त करने के लिए हमें क्या चाहिएगा इसके लिए 100 ग्राम विलायक को संतरप्त करने के लिए विले गिराम की मातरा क्या कहलाती है विले इता सो गिराम विलायक को संतरप्ट करने के लिए विले पदार्थ की जो गिराम में मातरा है वही हमारी क्या कहलाएगी विले इता कहलाएगी ठीक है आप समझ गए होंगे जो मैं भी आपको समझा रहा था ठीक है विलेता क्या होती है तो याद रखेगा सो गिराम विलायक को संतरप्त करने के लिए विलेपदार्थ की मातरा को क्या बोल देते हैं हम इसमें विलेता बाप बोल रहे होंगे कि संतरप्त क्या होता है ठीक है तो हम 100 गिराम विलायक में विले पदार्थ गोलना शुरू इसमें करेंगे और विले पदार्थ तब तक गोलते रहेंगे जब तक कि इसमें विले पदार्थ गोलना बंद नहीं हो जाए ठीक है जब विले पदार्थ विलायक में गोलना बंद हो जाएगा तो इस कंड तक डालते रहेंगे और weight इसका करते रहेंगे तो जो मातhara निकल के सिपने के आएगी डाही मातला हमारी क्या होगी भिलेता होगी ठीक है यह आपको समझ में आ गया होगा चलिए एक बार दोटे किया देख लेते हैं इसकी definition विलेता का मातरक जो होता है, मोल प्षेटी लीटर या गिराम प्षेटी लीटर हो सकता है. अब बात करेंगे हम किसकी थोस्की दर्वों में विलेता तो अब आप समझेगा थोस्की द्रवों में विलेता. यह एक चीज पर depending करती है, वो क्या होता है, वो होता है धुर्विय और दूसरा होता है एधुर्विय ठीक है एक होता है धुर्विय और दूसरा होता है एधुर्विय ठीयोरी मैं आपको तभी समझाँगा पहले जो मैं इस पॉइंट आपको लिखके समझा रहा हूँ धुर्विय और एधुर्विय इसा आप समझेगा अब याद रखियेगा, धुर्वे में भी क्या हूंगे, विले भी होगा, और साथ साथ इसमें विलायक भी होगा, विले और विलायक दोनों होगे, बात करेंगे कि इसकी अधुर्वे की तो इसमें भी दोनों होगे, विले भी होगा, और विलायक भी होगा, अब जो फंडा ह जो man point है वो यह है कि जो दुर्वे विलायक में ही गुलेगा और जो एदुर्वे विलायक में गुलेगा याद रखेगा सेम होना चाहिए अगर विलाय एदुर्वे है तो विलायक पी एदुर्वे होना चाहिए यह हमने हैं इसी प्रकार से लिखावा है और इसके example भी समझाए है चलिए इसकी theory को पढ़ते हैं बड़े प्यार से हम समझते भी हैं हमने हैं लिखावा है कि यह विशक नहीं है कि पढ़ती एक ठोस किसी दरव में गुल जाए तो यह जुरूर नहीं है कि अगर कोई ठोस है दरव में गुलेगा यह जोगा कि नहीं गुलनेगा जैसे की हमने क्या काम करा सक्कर लुग है जब हमकूर लिखा पानी में जो हो नेफ्तलीन या एंथरासीन जो होती है, वो पानी में नहीं गुलती, आप एक तरीके से हमालिजेगे आपको मिट्टी का तिल दी दिया गया है, आप आप से कहा गया है, किसाब पानी में गोल देंगे, तो क्या हो पानी में गूलेगा? नहीं गुलने का है, पानी के उपर आ ठीक है तो इसी परकार की कौन है नेफ्तलीन भी है और एंतरसीन भी है जो पानी में नहीं गुलती है पर जब हम नेफ्तलीन को और एंतरसीन को बेंजीन में गोलने की कोशिश करते हैं तो क्या होता है ये गुल जाती है ठीक है अब हमने उल्टा करा कि जो सक्कर थी हमारे पा वो घुलेगा किसमे दुर्विय विलायकों में और जो एधुर्विय विला होगा वो घुलेगा किसमे एधुर्विय विलायकों में अब बात करेंगे हम किसकी जिसे हमने पहले एक्जाम पर लिया था पानी का और सक्कर का तो यह दोनों के दोनों कैसे हैं यह दोनों के दोनो सीन और बेंजीन की तो अगर हम यहां इनकी बात करें दोनों की तो यह दोनों की दोनों कैसे हैं ए दुर्वे हैं और हम बात करेंगे बेंजीन की तो जो बेंजीन हमें मिली हुई है ठीक है जो हमें यहां बेंजीन मिली हुई है वो बेंजीन भी हमारा कैसा है ए दुर्वे है ठीक है आप यहां से से किलियर कर लीजेगा तो जब एधुर्वय है तो एधुर्वय किसमें गुलेगा एधुर्वय में और जो धुर्वय है वो किसमें गुलेगा धुर्वय में ठीक है अब हमने इसमें नीचे एक पॉइंट और लिखा है वो क्या है वो समझेगा कि जो ठो उस पधार्थ का दरव पधार्थ में घुलने की किरिया, क्या क्या कहलाती है, विली निकरन, ठीक है, अब यहां से आगे हम पढ़ेंगे, जब हमारे पास में कोई W Stück विलियन है, और विलियन में हम लगातार विलया पतार्थ की सांदर्टा बढ़ाते जा रहे हैं सबूच कीजेगा, हमारे पास में सरबत है हमने पानी में चीनी मिला रखे और अब हम उसमें चीनी डालते जा रहे हैं तो कुछ समय बाद प्या होगा जो चीणी के कन होगे, वे सर्बत में उपस्ति जी विल्या के कन के साथ में क्या होगा? संगट कर लेंगे, संगट का मतलब एक तरीकी सी मांनीगों की जूड जाएंगे, जशुक्वन चाथे में। बहुत सारे खन के तरीका आपस समझ सकते हैं आपने सर्वत लिया और आप इसे गरम करते चलेंगे चले जाएंगे तो उसके सांदरता लागातार बढ़ती हुई चली जाएगी तो एक आएगी जब आप उसे बाद में छोड़ देंगे ठंडा करेंगे तो उसमें से कुछ लिक्विड अलग हो जाएगा और लिक्विड के साथ-साथ में ही जो कुछ और जो हम बाहर से विलय के कन डालते हैं वेब तो विलय के कन विलयन में उपस्तित विलय के कन के साथ में जुड़ जाएंगे और संगट कर लेंगे संगट का मतलब एक साथ जुड़ जाएंगे बहुत सारे कन और बाद में क्या प्राप्त होगा हमें इस किरिया से क्रेस्टल करण किसी विलियन का जो निर्मान होता है वो किस से होता है विले और विलायक के दुवारा ठीक है अब हमने लिखा अभी है कि किसी विलियन का निर्मान विले तता विलायक के कौनों के मिलने से होता है आप इसा ऐसे समझे लिजेगा जैसे मापको समझा रहा था ठीक है कि जो विलियन का निर्मान होता है वो विले पिलस विलायक से ही होता है चलिए देखे हैं हमने इसका फूर्मला भी आगे लिख रखा है देखिए हमने हैं लिख दिया है इसमें कि विले पिलस विलायक बराबर विलियन ठीक है यह हमने शुरू में ही की भी बात करेंगे ठीक है फिर हम इसमें संतरप्त विलियन की बात भी करेंगे तो संतरप्त विलियन वह विलियन होता है जिसमें हम विले पदार्त की और अधिक मातरा नहीं खुल सकते हैं सब पुछ किजिए हमने कटोरे में या गिलास में पानी ले लिया पानी में हमने चीनी डालने शुरू कर दी हम चीनी डालते जा रहे हैं डालते जा रहे हैं कंडिशने से आई कि चीनी पानी में घुलना बन हो गई और चीनी मातरा नहीं घोली जा सकती है अब बात करेंगे किसकी एसंत्रपत की तो सटन रफ्टि विल्याहा होता है जिसमें विल्य कारत की ऊरदिक मातर गोली जा सकती है तो जो सबर्लार्पत की पड़ेगा पड़ेगा अभिकलया कीवे अभिकारक बोल देते हैं, जैसे हम बहुत देर से के example पड़ रहे हैं किसका सर्वत का, तो सर्वत में हमने किन दो चीजों को यूज किया था, एक पानी को और दूसरा चीनी को या सक्कर को, तो चीनी और जो सक्कर या पानी हैं, वे हमारे क्या हैं, वे हमारे अभिकारक हैं, और जो उत्पाद है, वो हमारा क्या है? सर्वत हैं. तो हम बात करेंगे ताफ़े दाब के परभाव की, तो जो दाब का परभाव होता है, ठीक है? और अब हम बात करें किसकी यदि अभिक्रिया कैसी होगी उस्मा छेपी तो अब हम बात करेंगे ताप की अगर उस्मा जो अभिक्रिया हो कैसी उस्मा छेपी है अर्थाद अभिक्रिया से लगातार उस्मा निकल रही है इस अवस्ता में अगर हमने ताप बढ़ा दिया तो जो अभिकिरिया का वेग होगा वो पस दिसामे को परिवर्टित हो जाएगा पीछे को हट जाएगा आगे को बढ़ने की बजाएगा ठीक तो अब आप यहाँ याद रखेगा अर्थात अभिकिरिया के वेग कमान घट जाएगा और अगर अभिकिरिया कैसी हो उसमा सोसी हो देखिएगा दूसरे पोईंट में हमने है समझाया भी है उसमा सोसी है तो ताप बढ़ने से जो अभिकिरिया है उस कमान अभिकिरिया के वेग कमान बढ़ जाएगा अर्थात विले तकमान भी बढ़ जाएगा और अभी कीरिया कैसी होगी तेज गतिस होगी अब मैं आपको है एक एक जामपिल समझा देता हूँ छोटा सा आपको याद अभी आ जाएगा जब हम कैल्सियम जो हमारे पास में होती है कैल्सियम ओकसाइड या कै पुट्टी घिसवा देते हैं पहले के समय में क्या होता था सब कली करा देते हैं अभी कुछ कली करा देते हैं जो कली का नंबर आता है कराने का तो कली को बाल्टी में डाल देते हैं और थोड़ा सा पानी बढ़ देते हैं तो आप थोड़े देर के बात देखोगी जो पान उसमा चेता हूं जिससे आप ऊस्मा सोची को समझ सकते हैं जैसे आपने देखा होगा जब बर्सात का समय आता है बर्सात पढ़ने को तरन्द लगने नीचे रात से या अगली दिन से इसका कारण क्या होता है जब ओला गलता है तो ओले को गलने के लिए उस्मा क्या हो सकता होती है अर्था दभीकिर्या कैसी होती है उस्मा सोची वह क्या काम करता है आसपास की जितनी भी उस्मा होती है उसे सोग लेता है ठीक है और टेम्प्रेचर को घटा देता है चलिए इस उतनी ही अधिक मातरा में गुल जाएगी बात आपको समझ मागई होगी गैस की जो गुलन सीलता होती है किसी विलायक या विलियन में वह गैस के आंसिक दाब के समान भाती होती है अर्थात गैस जितना अधिक दाब लगाएगी उतनी ही अधिक मात्रा में वहम गुल जाएगी ठीक है? अब हमने हैं लिखावा भी है क्या? कि आंसिक दाब अधिक होने पर गैस की दर्वों में विलेता का मान बढ़ जाता है ठीक है? मान क्या होगा? बढ़ जाएगा अब बात करेंगे दुबारे से यहां लिखावा है इसमेर ताब दाब का परभाव अब यहां जो यह हमने समझाए वे थे ताब वे दाब का परभाव यह हमने समझाया था ठोस पर ठीक है? और अब जो हम यहां समझा रहे हैं यह हम समझा रहे हैं, गैस पर, तो याद रखेगा, ताफ वे दाब का परभाव, गैस पर पड़ता है, गैस पर दाब और ताफ दोनों पर भाव करते हैं, अभी किरिया के विएक को, ठीक है, तो यहां हमने लिखा हूँ अभी है, कि किसी गैस की दरव में विलेता, ताफ वे दाब दोनों पर निर्वर करती है, ताब कमान जितना कम होगा, वे दाब कमान जितना अधिक होगा, गैस की दरव में विलेता उतनी ही अधिक होगी. चलिए अब पढ़ते हैं हेंडी का नियम अब हम सुरू करते हैं हेंडी का नियम important है exam की दृष्टी से भी और अगर आप से कोई chapter फड़ाता है तो कभी-कभी test में बहुत जादे दे देते हैं इसे हेंडी के नियम को तो हिंडी का नियम क्या था हिंडी ने यही समझा है था कि जब कोई gas किसी विलायक या विलियन में घुलेगी तो उसकी विलायता किसके समानपाती होगी ठीक है तो वह होती है gas दुआरा विलियन या विलायक की सतह पर लगने वाले दाप के यही क्या है हिंदी का नियम कि किसी विलियन या विलायक में गैस की विलायता गैस दुवारा विलियन या विलायक की सतह पर लगने वाले आंसिक दाब के समवन पाती होती है विलियन या विलायक की सतह पर दाब कौन लगाईगी गैस ठीक है इन्नोंने गाशों के अरू की संख्या और दाव को समझाने के ली एक निए परजीवाद दित किया था यह इसकी त्यow्री एक निय compadra दित किया था और इन्होंने उआफ कैसा कर दिया था इस थे ठीक है और इन्हों समझाया था कि किसी गैस की दर्व में विलही था दरव या विलियन की सतह पर लगने वाले आंसिक दाव के समानुपाती होती है और एक formula बनाया था इन्होंने कि यहाँ formula बना के दिखाया था इन्होंने M proportional to P ठीक है तो इन्हों जो formula बना के दिखा दिया था M proportional to P वाला यह है ठीक है और proportional की चिन को यहां से हटा दिया था समानपाथ की चिन को हटा गे बराबर का चिन लगाया था और साथ में क्या जोड़ दिया था constant के बराबर क्या है यहां constant है ठीक है अब जो हिंडी का नियम लागू होता था उसके लिए कुछ सर्थ भी थी तो वे सर्थ क्या थी इनकी कि दाप बहुत अधिक ने होना चाहिए ने हो ताप बहुत कम ने हो और गैस बहुत अधिक विले ने हो ठीक है अगर अधिक मातरा में गयस विला होगी, तो भी क्या थी? प्रोबलम थी, तो गयस भी बहुत अधिक मातरा में विला होने नहीं चाहिए थी बात हम करेंगे अब किसकी? हैंडीके समकालीन, व्यग्यानिक की जिनका नाम क्या था? डाल्टन था तो डाल्टन ने भी हेंडी के नियम की ही पुष्टी की थी और इन्होंने भी इनका एक अलग आधुनी ग्रूब दिया था इन्होंने ये बताया था कि जो गैस की विलेटा होती है वो गैस के आंसिक दाब के समानुपाती तो होती ही होती है मगर gas का जो molence होता है किसी billion में उपस्तित gas का molence जो billion में gas गुल गई है उसका molence gas द्वारा billion की सत्य पर लगने वाले अंसिक दाब के समानों पाती होता है और इन्होंने भी एक अपना formula दिया था P equal to KH X जहां P क्या है? gas द्वारा लगने वाला अंसिक दाब है के क्या है? हेंडी नियतांक है और X क्या है यहाँ? जो gas है हमारे पास में उसका molence है चलिए अब इससे आगे चलते हैं अब पढ़ते हैं हेंडी के नियम की उप्योगिता है हेंडी के नियम की उप्योगिता है जब गोताखोर समुदर में जाते हैं तो गोताखोर समुदर में कोई एक या दो फुट तक ही नीचे नहीं जाते हैं वे लगभग सो डेट सो फुट तक भी नीचे चले उसमें जाते हैं तो हिंडी का नियम क्या था? हिंडी का नियम यह था कि जब gas द्वारा विलायक या विलियन की सत्या पर आंसिक दाब बढ़ेगा तो gas की विलेता भी विलायक या विलियन में बढ़ेगी इन्यम आपने पहले ही पढ़ लिया है तो अब आप इसे धियान से देखेगा जब विलेता बढ़ेगी तो जब गोताखोर समुदर की सतय से नीचे जाने शुरू कर देते हैं धीरे-धीरे तो इस condition में क्या होता है जो आंसिक दाव होता है गैस द्वारा वो बढ़ना शुरू हो जाता है और जो cylinder उनके द्वारा ले जाता है गोताखोरो के द्वारा उसमें जो गैस होती है वह धीरे-धीरे उनके सांस के द्वारा ही जाती रहती है तो रक्त में क्या होता है जो गैस होती है उनकी विलेता बढ़ जाती है क्यों फेपड़े क्या करते हैं गैस को सोक लेते हैं किसे सोकते हैं औक्सिजन को क्यों सोकते हैं औक्सिजन को क्यों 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 क्यो को सोख लेते हैं अन्य गैस को नहीं सोख पाते हैं उनका जो भार होता है वहाई से कम होता है मगर जब नीचे दीरे दीरे जाना शुरू कर देते हैं तो जो अन्य गैस lawsब्ना थे प्रिन ह聯द का सेथा थे उन्हें हलका चा सिर्मन डरниц या और घबराटश सी थोड़ा होना शुरू हो जाएंगी, मगर जैसे जैसे वे ourselves समंद्र की सत्य की और और शुरू करते हैं उपर की और और सुरू करते हैं तली से समंद्र तो क्या होता है जो आंशिक दाव है वो धीरी धीरे के सोना सुरू हो जाता है कम मगर गैस इतनी तेजी से रक्त से बाहर नहीं निकलती है जिसकारण रक्त में गैसों के क्या बनने सुरू हो जाते हैं बुलबुले जब बुलबुले बनने शुरू हो जाएंगे और रक्त काही में बहता है नसों में बहता है नलिकाओं में बहता है और जब नलिकाओं में रक्त के बुलबुले बनेंगे तो रक्त में क्या उत्पन हो जाएगा और जो रक्त की गती है उसमें और रोध उत्पन हो जाएगा ज जो उनका सलिंडर है गैसी सलिंडर उसमें इस गैसी मिसलिंडर का परियोग करें 11.7% हीलियम ले 56.2% नाइटोजन ले और 32.1% क्यालीज में ओक्सिजन तो यह हीलियम उपस्तित है ही यह क्या काम करेंगी रख्त को तनुव बनाएं रख्केगी अगर रख्त तनुव होगा रख्त भारीक होगा पतलह होगा गाड़ा नहीं होगा तो बुलुले बनने के बाद बहते है Champions क्ता है दबाव लगनेगे, साथ ही जिससे दर्द तो होगा मगर क्याता होगा, कम होगा मिरत्यू नहीं होगी, जान नहीं जाएगी ठीक है, गोलता खुर की जान नहीं जाएगी बच जाएगा, चलिए बात करेंगे इसके दूसरे पॉइंट की तो जो दूसरा पॉइंट है वो है, सीतल पे में ठीक है, तो सीतल पे की बात करेंगे तो यहां क्या होता है, सीओ टू सीतल पे जो हमारे पास में होते हैं अगर सीतल पे की आपको इंगलिस में बतमगो तो आपको तुरंत ही समझ में आ जाएगा सीतल पे को इंगलिव में बोल देते हैं cold drinks, तो आपको cold drinks के नाम से समझ में आगया होगा, cold drinks सब पीते हैं गरिमों के मुसम में तो cold drinks में जो होता है, जिसके कारण हमें उसका जो स्वाद होता है, तो थोड़ सा तीखा सा लगता है वो होता है CO2 जब CO2 को water में घोलते हैं तो water में घोलने के बाद में एक acid बन जाता है, वो acid होता है H2CO3 ये होता है carbonic आमल, ठीक है carbonic आमल, याद रखेगा ये क्या है carbonic आमल है, ये एक आमल है ये high density का नहीं होता है, high quality का नहीं होता है इसकी जो अमलेता होती है वो कैसी होती है, low होती है low quality का acid होता है, इस आप पी सकते हैं, ठीक है, अब आप कहेंगे बहुत से कहले लगते हैं, कि जो colding होती है ये acid होती है, ये मत पीए, तो मैं आपको एक और छोटी सी बात बता देना चाहता हूँ जब आप दूद पीते हैं तो जो दूद का जो nature होता है वो कैसा होता है अमलिय होता है, दूद भी कैसा होता है अमलिय होता है, बस natural माल लीजेगा और अगर किसी कारण वस आप जिसी दही है या इस टाइप की जो और चीज भीते हैं वे कैसे होते हैं, चाही पिएगे है चाही भी चाहरी होगी तो मैं आपको यह कहना जादा हूं आप जीवन में जितने भी पेपदार्तों का यूज़ करते हैं उन में से आप केवल एक जल को छोड़ दीजिए जल का प्येच मान कितना होता है कैसा होता लगवग कोई साथ के गरीब होगा गरीब होगा सेवन पॉइंट जीरो उदासीन होगा बाकि सब जितने भी आप अधार्त पीते हैं इस कारण से कोई अधिक परभाव आपको नहीं पहुचा बाते नुपसा नहीं पूचा पाते हैं अगर यह कोई परबल अमल होता तो यह आपकी जान भी ले सकता था तो इसका उपयोग किया जाता है किसमें हैंडिकनियम का सीतल प्रेपदार्तों को बनाने में अब हमें वोटर में सियोटू गैस को लिए तो वोटर में सियोटू गास को हम कैसे गोल दाब कैसा लगेगा कम लगेगा इस इस्तिति में गैस कैसी गुलेगी कम गुलेगी तो हम क्या काम करते हैं आपने देखा होगा जब हम सिकन जी बनाते हैं सोड़ा बनाते हैं तो एक दम से ऐसे लेंगे उसे तुरंत ही वो जोड़ से उसे प्रेज कर देते हैं हत्ति को क्य तो third point जो है वो किसके कारण है वो है फेपड़ो में oxygen gas का अंसिक दावादिक होता है अत्या फेपड़ो द्वारा अंसिक gas को सोग लिया जाता है जिसे सारी दिरिक कारियों में परियोग किया जाता है अब हम बात करेंगे इसके एक fourth point की भी जो है notes में लिखावा नहीं है जो होते हैं जब परवत पर अधिक मुझाई पर चड़ना शुरू कर देते हैं तो उन्हें थकान चक्काराना इस टाइप की समस्या होना शुरू हो जाती है उसका कारण ही होता है कि जब प्रिथवी के तल से भूमी के तल से उपर उठना शुरू करते हैं तो इस condition में क्या होत होता है जो आंसिक दाब है oxygen का वो कम होता है आंसिक दाब कम होने के कारण जब फेपड़ oxygen को सोकते हैं तो उसे कम मातरा में सोक पाते हैं कम मातरा में सोक पाने के कारण उन्हें हो जाती है oxygen की कमी इस रोग को बोल देते हैं और इसी रोग के कारण उन्हें चक्कर भी आते ह उनकी तब्यद भी खराब हो जाती है ठीक है और मांसिक विकार भी है उनमें उत्पन हो जाते हैं सोचरे होंगे कि जो पहाडों पर रहते हैं तो उनमें तो मांसिक विकार उत्पन होंगी होंगे अधिक होते हैं चलिए बात करेंगे हैंडी के नियम के सवाल होगी तो यहां हमें एक सवाल मिलावा है हैंडी के नियम का इस सवाल को अब हम यहां करना शुरू करेंगे चलिए यह हमारे पास में सवाल हमें एक सवाल मिलावा है यहां इसमें लिखा वाया सब्ल में, कि यदि एंटु GAS को 293 के पर जल में से परवाएट किया जाए, तो 1 लिटर जल में कितने मिलीमॉल एंटु GAS विले होगी, अब हमसे विले की मातरां से में पूछ रखिया है, एंटु GAS विले होगी, और यहां हमें अनसी खिदाब दे रखा है 0.08 hacker Rab और into की लिए किस कमान दे रखा है हमें kh मान भी हम में सवाल में दिया वह है चलिए अब हम सुरू करते हैं अपना सवाल तो मने हिन्डी का लिआम लगा लगा हिन्डी का नियम क्या होता है हिन्डी का नियम यह कहता है कि P equal to होता है K H X के, यह हमने पढ़ रखा है, P equal to होता है किसके है, K H X के, यह हमने पहली पढ़ लिया था, P equal to K H X, मगर हमें value किसकी चाहिए, X की चाहिए, X को यह ही छोड़ देंगे, कि H को इदर लेके जाएंगे, तो formula बन जाएगा, X equal to P upon K H, यह हमारा एक formula बन जाएगा, तो हमने formula बनाया, इसमें value रखी, गुना भाग कर रहा, तो यह हमारे पास में एक value निकल लगा गी, 1.29 into 10 की power 5, ठ X N2, अर्थात N2 का mole answer, ठीक है, चलिए, अब एक मिनट के लिए हम सवाल, अब इसे दूसरे तरीके से और पढ़ना शुरू करते हैं, यहां हमें कितना दिया हुआ है, एक लिटर जल दिया हुआ है, जब हमें एक लिटर जल दिया हुआ है, तो एक लिटर जल में जो mole होगी N1 upon N1 plus N2 के क्यों, क्योंकि हम मोलंस किसका निकाल रहे हैं, हम मोलंस निकाल रहे हैं, किसका N2 का, तो इसे के mole की संख्या उपर और कुल mole की संख्या नीचे, तो हमने फोर्मूला बना लिया, N equal to N1 upon N1 plus N2 equal to N1 upon N1 plus N2, अब हम यहां क्या काम करेंगे, कि N1 plus N2 को equal रख दें संक्या की तुलना में, तो हम यहां बना देंगे, हमारे पास में एक value है, निकल का जाएगी, 1.29 into 10 की पावर माइनस 5, क्योंकि N2 के साब एक से N कामान बहुत ही कम है, आते हमने यहां लिखा अब यह में, कि N1 plus N2 equal to N2, अब हम यहां N1 की value निकालना चाह रहे हैं, तो N1 की value के लिए हमें X कमान पता होना चाहिए था, X कमान हमने पहले ही निकाल लगा है, क्या 1.29 into 10 की पावर माइनस 5, और यहां आप ध्यान से देखेगा, X की value, यहां हमें N2 की value पहले से ही पता है, फिर हमने यह वाला formula लगा दिया, ठीक है, N1 की value निकालने के बाद में, हमने य यह formula लगा है, तो इस formula को लगाने से हमने क्या गाम कर, N को यहीं छोड़ दिया, N2 को इधर ले गए, इसकी value में पहले से ही पता थी, तो हमने इसमें गुना भाग करी, और सूर में क्या निकाल दिया, इसमें, मोलो की संख्या, तो मोलो की संख्या, कितनी आई है इसमें, 7. 10.1, 6, गुना 10 की पावर, माइनस 4, मोल, अब हमें क्या निकालना है, यह, मिली मोल निकालना है, तो हम क्या गाम करेंगे, इसे 1000 से और गुना कर देंगे, तो यह क्या है मिली मोल में, तो आंसर आ जाएगा, 0.716, ठीक है, इस टाइप से हमारा आंसर इसमें आज़ेगा, च सवाल को ध्यान से समझेगा, अगर आप सवाल को अच्छे तरीके से नहीं समझ पाएंगे, तो आप सवाल का आंसर भी नहीं दे पाएंगे, याद रखिएगा, सवाल समझना बहुत ही ज़रूरी है, तो अब पढ़िएगा, इसमें, सडवे अंडे जैसी गंद वाली विसे सवाल पूछा हुआ है, सबसे पहले तो हम इसी ठालेंगे, हमारे पास में क्या लिख हुआ है, 0.195 M, इसका मतलब क्या होता है, मोलर्ता है, और मोलर्ता की डेफिनेशन आपने पिछली वाली वीडियो से पढ़ लियो की नहीं पढ़िए है, तो पढ़ लीजेगा, पिछल माल लूँगा, एक लिटर माल लूँगा, तो यह क्या निकल का जाएगी, विला के मोलो की संख्या, और जब मैं कुल विलियन एक लिटर माल लूँगा, तो विला एक के मोलो की संख्या कितनी निकल का जाएगी, यह निकल का जाएगी, 55 तो इससे में क्या निकाल लूँग मैं निकाल दूँगा यहां यहां से मेरे पास में वैल्यू निकल गागी है किसकी X की हम लगाना है मुझे क्या हेंडी का नियम हेंडी का नियम होता है किसके के एच इक्वल टो जाएगा पी अपॉन X के अब X की वैल्यू भी मैंने यहां से निकाल ली है और जो पी की वैल्यू है यह वैल्यू सवाल में दी हुई नहीं है मैंने अपने पास से रखी है यह दोनों की दोनों सवाल बुक्स में एक ही जगे लिखे वे थे तो याद रखेगा इसकी वैल्यू इतनी ही होगी पीक वल्टू कितना जिरो पॉइंट नाइन एट सेवन बार ठीक है इस टाइक से तो के एज के वैल्यू पर कि निकल लिखे कितना जाएगी 279.29 बार यह सवाल भी हमारा यहां हो जाएगा ठीक है सवाल आपको समझ में आगया होगा नहीं समझ माया होगा एक बार दुबार से समझेगा सवाल में केवल हमें मोलर्ता दी हुई थी तो मोलर्ता की डेफिनेशन से हमने एक बार डेफिनेशन दो रहा ही मोलर्ता की डेफिनेशन क्या होती है मोलर्ता की एक लिटर विलियन में उपस्तित विलयाप अदार्थ के मोलोगी संख्या तो हमने कुल विलियन कितना माल लिय एक लिटर तो यह शो मारे पास में मोलाता निकल अ क्या हो जाएगा विलायक के मूलोकी संक्या जब हमने एक लीटर विलिएन माल लिया है तो एक लीटर विल्या अब एक लीटर मboth में मोलायक की मोलोग की होती है 555 यह यह लिख़ा और इद्धी H2S gas की जल की जल में STP पर विलेता इतनी हो तो हेंडी इस तरांग की घड़ना खीजिए अब याद रखेगा जल में घुली हुई है तो एक लिटर जल होगा और जल की जो मोलो की संक्या होती है वो खितनी होती है 55-55 तो N1 कमान आपके पास में ये निकल के आ जाए हेंडी के नियम का फोर्मला क्या होता है के एच इकवल टू पी अपॉन एक्स और पी की वेल्यू रख देंगे 0.987 और एक्स की वेल्यू रख देंगे जो भी अभी हमने है निकाली है 0.0035339 डिवाइड करेंगे 279.29 बार हमारे इसका अंसर आ जाएगा चलिए अब देख के इसमें कोश्चन नमबर दिया उनकू दोस्तों ठान में केल्विन पर सियो टू गैस की जल में विले तके लिए हेंडी स्तरांग कमान दिया हुआ है सवाल में 1.67 इंटू 10 की पावर 8 पांसकल और अब हमने यहां सली कवाइश में 500 ml सोडा जल में 2.5 ATM दाप पर बंद किय छाता है अब ये तो हमें हंदी स्तरांग कमान दिया हिए है केस्की वेल्यू हमें दी Rs है हमें हमें विलेयक का आयतन वीन गया है पांस कंवल सोडा जल यहां हमे एकड़व है दो बार से इतने पर इतने पर सील किया गया है ठीकश हमें दाप मिल गया यहां से पी हम hen तो जो पासकल और ATM है इन्हें हमें चेंज करके किसी एक कंडिशन में लाना पड़ेगा चलिए हम सबसे पहले क्या काम करते हैं इसमें हिंडी के नियम से जो केश कमान होता है उसे देख लेते हैं क्या होता है इसमें हमें दिया हुआ है केश इकवल टू 1.67 इंटू 10 की पाव और 5 से इसे डिवाइड कर देंगे ठीक है अगर आपको ये ATM में चेंज नहीं करना था पासकल में रखना था तो फिर आपको एक दूसरा काम करना पड़ता है जो आपको अलग से दाब मिला हुआ है 2.5 ATM में आपको इसमें 1.01 इंटू 10 की पावर 5 की मल्टिपलाई करनी फिर हमने दूसरा काम कर दिया यहां से आयतन दिया वाता हमें कितना पांच फ्रमल तो पांच फ्रमल किसके बराबर होता है वन बाइटू लिटर के तो हमने यहां से इसमें से एक्स की वेल्यू निकाल ली तो एक्स की इक्वल टू किसके होता है पी अपॉन के हैच के पी क कितनी है एंटू चलिएगा फॉर्मूला बनाते हैं तो सी ओटू का जो मोलन्स होगा हो किसके बरापर होगा एंवन बटे एंवन प्लस एंटू के यह हम इसे लिख सकते थे एक्वल टू एनवन अपोन एंटू के ठीक है अब हमने क्या काम करा इसमें अब हमें क्या चाहिए ह हमें क्या चाहिए हमें चाहिए सी ओटू के मोलों की संक्या ठीक है इसमें लिखा भी है पर सी ओटू की जल में विलेता के लिए हैंडी इस तरह कितना है गुली हुई गया सी ओटू की मात्रा की करना करनी है एनवन की हमें मोलन्स बताना है ठीक है तो हमने क्या काम करा पां किस करें गया और जो CO2 का मोलन से वो हमने पहले निकाल लिया है 1.52 इंटू 10 की पावर माइनस 3 तो हमने क्या काम कर एक फूर्मूला हमारा यहां से बन गया वो हमारा फूर्मूला बन गया क्या कि N1 एक्वल टू X इंटू N2 की वेल्यू किती निकल काई है 27.78 X की वेल्यू अभी हमने थोड़े पहले निकाल ली थी X CO2 की 1.52 इंटू 10 की पावर तेरी multiply कर देंगे दोनों की तो हमारे पास में निकल का जाएगा इसमें इसमें 10 की पावर 3 से गुना और कर देंगे तो यह निकल का जाएगा हमारे पास सोरी ऐसा नहीं है 10 की पावर 3 हमने इसमें से क्या काम कर रहे इसके पॉइंट अटाने शुरू कर दिये तो इसका मान निकल का जाएगा 0.0442 ठीक है कभी-कभी गड़बड हो जाती ह फिलाल इस वीडियो में इतना ही वीडियो आपको अच्छे लगी है तो वीडियो को लाइक कीजेगा चैनल को सबस्राइब कीजेगा और अधिक से अधिक से अधिक सेयर भी कीजेगा थैंक्यू